और देखिए, राहुल गांधी भले आरोप लगा रहे हैं कि अरुणाचल और लद्दाख में चीन मजबूत इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहा है और सरकार सोई हुई है। उनके इस बयान के बाद TV9 Bharatvarsh की टीम ग्राउंड जीरो पर पहुंची और राहुल के बयान की सच्चाई की पड़ताल की। हमारे सहयोगी कुमार कुंदन की ये रिपोर्ट देखिए।
TV9 Bharatvarsh आपको उस रोड इंफ्रास्ट्रक्चर की एक तस्वीर दिखाने जा रहा है, जो तस्वीर यह बताने के लिए काफ़ी है कि किस तरीके से कम समय में सरकार ने कोशिश की और उन कोशिशों का नतीजा है कि यहाँ से वहाँ तक, जहाँ तक आपकी नज़र जा रही होगी, हमारे ठीक सामने में पैंगोंग है और पैंगोंग लेक से जो राइट का इलाका है वो सीधे चीन की तरफ जा रहा है और दूसरा इलाका जो है वो हमारी तरफ है। लेकिन इसके ठीक सामने में हम आपको पोस्ट का नाम नहीं बता सकते सामरिक दृष्टिकोण की वजह से, लेकिन इतना ज़रूर बताते हैं कि जो सबसे टॉप पे दिख रहा है वो भी हमारी पोस्ट है और वहाँ तक सड़कों का जाल बिछाना शुरू हो गया है और एक तरह से कह सकते हैं कि सड़क बन गई है, बस ब्लैक टॉपिंग होना बाकी है। जहाँ पे हम खड़े हैं यहाँ से भी सड़क बन रही है। तो पैंगोंग से लेकर सुशुल, सुशुल से लेकर डैमचौक, डैमचौक से लेकर उलिमा, ये जितने भी इलाके हैं इन सब इलाकों में वॉर लेवल पर सड़कों का निर्माण हो रहा है और उसकी वजह साफ है कि सरकार चाहती है कि हर वो पोस्ट जिस पोस्ट पर भारतीय सेना खड़ी है वहां तक सड़क माध्यम से जाया जा सके। कैमरामैन विजय ममगन के साथ कुमार कुंदन, TV9 Bharatvarsh, LAC। इस पूरे इलाके में कनेक्टिविटी को कैसे बढ़ाया जाए उसके लिए वॉर लेवल पे काम हो रहा है। हमारे ठीक दूसरी तरफ चीन की वादियां हैं और ये जो पहाड़ियां हैं उसके पीछे चीन छुपा हुआ है और कभी भी किसी भी वक्त वो आक्रमण कर सकता है या फिर उसकी जो विस्तारवादी नीति है उसके तहत वो आता भी है। लेकिन हम किस तरीके से अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ा रहे हैं उसकी एक तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। एक नहीं, दो नहीं, जहां तक आपको नजर जा रही होगी जेसीबी मशीन एक साथ काम कर रही है और ये जो 4G का जो है ये सब कुछ बिछाने का काम, काम चल रहा है जिससे कि जल्द से जल्द कम्युनिकेशन नेटवर्क को बिछाया जा सके। ये क्या नेटवर्क का क्या काम चल रहा है?
ये अभी नेटवर्क 4G के लिए ऑफिशियल का वो तार बिछा रहे सर।
हाँ।
अभी ये इस इलाका में पहले यहाँ पेंगमिक में एक जियो, जियो टावर लगा के है सर।
हाँ, हाँ।
अभी रिसेंटली कितना लद्दाख का सांसद जटिन एमपी साहब ने यहाँ पे और बीएसएनएल का 4G का अभी फोबरांग में भी एक है, युरगो में है और दूसरा मान में तीन और 4G टावर सैंक्शन हो गए सर।
तो मतलब इस 4G टावर के सैंक्शन होने से इस पूरे इलाके में कनेक्टिविटी 100% हो जाएगी, मतलब मान के चले हम
100% हो जाएगा। लेकिन ये मेरा गांव में एक मिनी टावर है, हाँ। उसको भी हमें उसको भी जल्द जल्द की जल्द 4G टावर लगाना है उसको भी।
तो निश्चित रूप से इन इलाकों की बात करें, यहाँ कभी नेटवर्क नहीं आता था, लेकिन अब जिस तरीके से और जितनी तेजी से ये काम चल रहा है यह दिखाने के लिए TV9 Bharatvarsh आपको इस इलाके में आया है और यह बता रहा है कि कितना ज़्यादा और कितने वॉर लेवल पे काम हो रहा है। और यकीन मानिए इस तरह के कम्युनिकेशन हो जाने से सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो है वो आर्मी के जवान या फिर आम लोगों को भी पड़ेगा। और इसके साथ साथ इसका एक दूसरा पहलू भी है, अगर हम टूरिज्म पहलू के हिसाब से भी देखें, जो वाइब्रेंट विलेज का कॉन्सेप्ट है उसमें अगर मैक्सिमम टूरिस्ट आते हैं, उनको कम्युनिकेटिंग, कम्युनिकेशन नहीं मिलता है या कनेक्टिविटी नहीं मिलती है तो शायद वो थोड़ा परेशान होंगे। लेकिन इस तरीके से जो काम चल रहा है, 4G नेटवर्क आ रहा है, इससे जो है टूरिस्ट को भी काफ़ी ज़्यादा सुविधा होगी। तो निश्चित रूप से जो दूसरी तरफ जो इलाका आपको दिख रहा है उसमें कहीं ना कहीं चीन छुपा हुआ है और उसके ठीक सामने में हमारी तैयारी क्या है, यह TV9 Bharatvarsh आपको बिल्कुल LAC के पास से दिखा रहा है। कैमरामैन विजय ममगइन के साथ कुमार कुंदन, TV9 Bharatvarsh, पैंगोंग सी। चीन अपनी विस्तारवाद और दगाबाज नीति से कभी बाज नहीं आता। गलवान के बाद भी उसने अपनी हरकतें बदस्तूर जारी रखी। मसलन सैटेलाइट से मिली तस्वीर के हिसाब से जो पता चलता है वो ये कि ये जो सामने तस्वीर देख रहे हैं, ये सामने आपको जो चीज नजर आ रहा होगा ये पैंगोंग है। अब पैंगोंग की जो दूसरी छोर है, उस छोर की तरफ जहां से चीन का कब्जा है, उसमें वो पहाड़ को छेद करके उससे सुरंग बनाना चाहता है और उस सुरंग के माध्यम से वो इस इलाके तक पहुंचना चाहता है। उसकी भी एक वजह है। वजह यह है कि नवंबर के बाद से ये पूरा इलाका एक तरीके से बर्फ बनने लगता है और पैंगोंग झील पूरी जो है वो जम जाती है और ऐसे में यहाँ की सड़कें भी बर्फ से पूरी तरह से पट जाती है। तो चीन की शातिर चाल ये है कि आने वाले दिनों में जब पूरा का पूरा इलाका बर्फ से जम जाए तो ऐसी स्थिति में टनल बनाया जाए और उस टनल को पहाड़ के अंदर से निकाला जाए, जिसको कि ऑल वेदर रोड बनाया जाए।